हैं नतीजों का, खबरों वाले शेयर्स का, क्योंकि मार्केट में रिजल्ट हैवी डेज चल रहे हैं और रिजल्ट हैवी डेज का इम्पैक्ट भी लगातार हम देख रहे हैं। शरद है हमारे साथ हर रोज की तरह। गुड मॉर्निंग शरद। वैसे तो नतीजों के सीजन के एंड की तरफ ही बढ़ रहे हैं हम, लेकिन अब भी कई सारे नंबर्स आ रहे हैं, चाहे फिर वो मेटल पैक हो, सीमेंट स्पेस हो, क्या क्या नंबर्स आए कल बाजार बंद होने के बाद और वो रिजल्ट्स कैसे रहे आप बताएं।
जी बिल्कुल, सबसे पहले जो है निफ्टी की अर्निंग्स पे फोकस करेंगे। Tata Steel के जो है overall weak set of numbers देखने मिले। रेवेन्यू ज़रूर एक्सपेक्टेशंस के ऊपर था, लेकिन आप बॉटम लाइन नंबर्स ले लीजिए, मार्जिन्स ले लीजिए, पैट ले लीजिए, ये सब जो है बिलो एस्टिमेट्स आए हैं। और ऑफ कोर्स एक इंपॉर्टेंट बात यह है कि उनकी यूरोपियन ऑपरेशंस में दबाव देखने मिला रियलाइजेशंस को लेके। और दूसरी बात ये भी है कि जो बड़ी लॉस आई उसमें एक बड़ी सी एडिशनल टैक्स एक्सपेंस आई थी, जहाँ पे वो इंश्योरेंस के एक लायबिलिटी बनाए थे यूके ऑपरेशंस के लिए, तो इसके कारण जो है आपको जो है नेगेटिव इम्पैक्ट देखने मिल रहा है कंपनी में। इसके अलावा हिंडाल्को भी फोकस में रहेगा, क्योंकि जो उनकी होली ओन्ड सब्सिडरी है नोवेलिस, जो ऑफकोर्स ग्लोबल आर्म है, उनकी नतीजे आए हैं और वो भी नतीजे जो है निराशाजनक हैं। सेल्स लगभग कह सकते हैं तीन परसेंट का गिरावट देखने मिला है और जो नेट इनकम होती है कंटिन्यूइंग ऑपरेशन है वहाँ पे भी साठ परसेंट का गिरावट देखने मिला है। एंड ऑफकोर्स इन्फ्लेशन और हाई एनर्जी कॉस्ट का मेन रीजंस है। लेकिन कुछ अर्निंग्स हैं जो हम लोग मिड कैप स्पेस में फोकस करेंगे। वहाँ पे जेके पेपर के बहुत स्ट्रॉन्ग अर्निंग्स आए हैं और हमें पता है कि अन्य पेपर स्टॉक्स में भी जो है बहुत अच्छे नंबर, जैसे कि कल ओरिएंट पेपर ने भी जो है डिलीवर किए हैं। टेस्टी बाइट्स के भी स्ट्रॉन्ग अर्निंग्स देखने मिले, रेवेन्यू लगभग बयालीस परसेंट का ग्रोथ आया है। V-Mart रिटेल में जो है लगभग मिले जुले संकेत देखने मिल रहे हैं और यहाँ पे आप देख सकते हैं कि पैट हालांकि पैंसठ परसेंट का गिरावट आया है। टेक्सटाइल स्टॉक्स में जो है ऑलरेडी एक प्रेशर देखने मिल रहा था प्राइसिंग प्रेशर को लेकर, यहाँ पे जो है ऑफकोर्स ग्लोबल डिमांड में भी वीक आया और एक्सपोर्ट प्लेयर इंडो काउंट के जो रेवेन्यू टॉप लाइन तेरह परसेंट का गिरावट आया है। इस कंस्ट्रक्शंस में एक पॉजिटिव सरप्राइज है, सत्ताईस परसेंट का ग्रोथ देखने मिला है। एल आई सी हाउसिंग फाइनेंस में थोड़े मिले जुले जो है संकेत आए हैं, specially towards the weaker side numbers आए हैं, क्योंकि बॉटम लाइन नंबर्स जो है वो इम्पैक्ट हुए हाई इंटरेस्ट एक्सपेंस के कारण। balaji amines के ओवरऑल देखा जाए तो वीक सेट ऑफ नंबर्स आए हैं। हालांकि जो अनाउंसमेंट है कैपेक्स का उसको लेके जो है हम ज़रूर चर्चा आगे करने वाले हैं। बीएलएस इंटरनेशनल बहुत स्ट्रॉन्ग नंबर्स आई है और ये कंपनी मैं बता दूँ करती क्या है, वीज़ा प्रोसेसिंग की कंपनी है। और हमने पहले ET Now Swadesh में कहा था कि जो एयरपोर्ट की जो थीम है, ट्रैवल की थीम है, उसको इस थीम को हम पकड़ेंगे और यहाँ पे आप देख सकते हैं रेवेन्यू तिरानवे परसेंट का ग्रोथ देखने मिला है। Nuvoco Vistas as expected losses जो है अभी भी कर रही है इम्पैक्ट कंपनी को, हालांकि जो नंबर्स हैं वो लगभग इनलाइन सेट ऑफ नंबर्स देखने मिले। पैकेजिंग स्पेस में टीसीपीएल के अच्छे शानदार नतीजे देखने मिले, हालांकि मुथूट फाइनेंस में एक्सपेक्टेड था लेकिन एक वीक सेट ऑफ नंबर्स आए हैं और पैट में भी लगभग बारह परसेंट का गिरावट आया है। और देर रात सनसेरा इंजीनियरिंग के नंबर्स आए वो भी इनलाइन थे एस्टिमेट्स के साथ।
बड़े इंटरेस्टिंग तरीके से आप बता रहे हैं शरद। इनफैक्ट बीएलएस इंटरनेशनल तो याद रहेगा, वीजा प्रोसेसिंग की कंपनी और ट्रैवल थीम, ट्रैवल डिमांड का एक इम्पैक्ट असर आता हुआ नंबर्स पॉजिटिव, वहीं पेपर स्टॉक्स भी फोकस में रहेंगे। लेकिन शरद इसके अलावा खबरें भी तो हैं ढेर सारी, बताइए।
जी बिल्कुल, और कल एक बहुत अहम Paytm का कॉन कॉल हुआ था शाम को, हमने जो देखा था कि विजय शेखर शर्मा जी जो CEO हैं उन्होंने दो अहम बात कही है। सबसे पहला बात का है कि जो ऑलरेडी कंपनी तीन क्वार्टर से पहले गाइडेंस अचीव कर ली है, आपके EBITDA एडजस्टेड जो है वो पॉजिटिव हो गया है, अब वो एक्सपेक्ट करें कि ये जो है सस्टेनेबल रहेगा और कोई टाइम लिमिट उन्होंने दिया नहीं है, लेकिन वो कहते हैं कि एक डबल डिजिट ग्रोथ में ये तब्दील हो सकता है फ्यूचर में, तो ये इंपॉर्टेंट बात है। अब दूसरा बात ये है कि कंपनी सारे जो रेगुलेटरी जो काम होते हैं आरबीआई के साथ, आप ले लीजिए पेमेंट्स बैंक के लिए या अन्य जो नए लॉन्चेस करने वाले, तो उसको लेके बहुत स्ट्रेंथ दिखाएं कि वो सारे रेगुलेटरी रिस्क पे फोकस करेंगे, तो ये दोनों बात पे जो है अहम करेंगे। और ऑफकोर्स स्टॉक में भी कल पॉजिटिव रिएक्शन देखने मिला क्योंकि Q3 numbers बहुत अच्छे आए थे। कैरिसल की बात करें तो यहाँ पे कंपनी ने गुजरात में जो एक लैंड ली है फ्यूचर एक्सपेंशन के लिए। अल्ट्राटेक सीमेंट की कमीशन हुई है लगभग डेढ़ मिलियन टन पर एनम की एक ब्राउनफील्ड सीमेंट को, और कंपनी की जब टोटल उड़ीसा में कैपेसिटी है वो बढ़ के 4.1 मिलियन टन पर एनम हुई है। balaji amines नतीजे तो ज़रूर वीक थे, लेकिन कंपनी ने जो है कहा है कि आगे जाते हुए फर्स्ट क्वार्टर एफ वाई ट्वेंटी फोर तक मार्जिन में इंप्रूवमेंट देखने मिलेगा, क्योंकि अब उनके जो नए कैपेसिटीज़ है वो अपने ऑपरेशंस कमेंस करेंगे। कैपेक्स लगभग 400 से 500 करोड़ का रखा गया है और कैपेसिटी यूटिलाइजेशन उनके लेगेसी प्रोजेक्ट्स में भी देखने मिलेगा। irb infra की बात करें तो रिकॉर्ड डेट है रखा गया है फरवरी 22 को। अब याद रखिएगा इसका शेयर स्प्लिट हो रहा है, अगर आप एक शेयर होल्ड करते हैं तो आपको इस शेयर स्प्लिट होकर आपको 10 शेयर मिलेंगे, तो इसको आप ज़रूर याद रखिएगा। और ऑफकोर्स हम बात कर रहे थे शुगर की थीम की, और यहाँ पे आप देख सकते हैं कि धामपुर शुगर ने भी जो अपनी डिस्टिलरी कैपेसिटी का एक्सपेंशन कर दिया है। ऑलमोस्ट 130 किलोलीटर्स पर डे का जो है आप कह सकते हैं कैपेसिटी में इंक्रीज देखने मिला है। अब ये कैपेसिटी जो है लगभग आप कह सकते हैं तीन गुना बढ़ चुका है उनके टोटल डिस्टिलरी कैपेसिटी से। और हाल ही में श्री रेणुका ने भी जो है 720 से लेकर लगभग 1200 किलोलीटर्स पर डे में अपने कैपेसिटी एक्सपेंशन किया। तो अब देख रहे हैं कि शुगर की जो थीम है वो टुवर्ड्स कमोडिटी से एनर्जी की तरफ भागे जा रही है। यूपीएल में बात करेंगे तो एलआईसी ने जो है स्टेक कट किया है 9.2% से 7.2% का। बर्जर पेंट्स ने जो है एक ऑटोमेटेड मैन्युफैक्चरिंग फैसिलिटी की स्टार्ट की है सदिला में और उनके कमर्शियल प्रोडक्शन स्टार्ट हो गई। और आखिर में मैं बात करूंगा cipla का। यहाँ पे कंपनी कह रही कि आईटी डिपार्टमेंट ने कंडक्ट की है, कुछ रेड्स हुई हैं उनके ऑफिसेज और मैन्युफैक्चरिंग यूनिट्स में, पर ये डेवलपिंग स्टोरी है और ये कंपनी का टोटल जो आप कह सकते हैं बयान वो जो है आप आपके लिए हम लोग लेके आते रहेंगे।
एब्सोल्युटली शरद, शुक्रिया आपका हमारे साथ जुड़ने के लिए। सारी खबरें और नतीजे जो बाजार बंद होने के बाद आए वो हमारे सामने रखने के लिए। तो सीधी बात है, स्टॉक स्पेसिफिक मूव्स तो ढेर सारे दिखने वाले हैं, कई सारी खबरों के दम पर भी, इनफैक्ट Paytm पर भी खासतौर से नजर रखें क्योंकि Paytm के नंबर्स के ठीक बाद ब्रोकरेजेस के भी काफी बुलिश कमेंट्री आते हुए दिखे। इनफैक्ट डबल दी टारगेट्स भी देखने को मिले और फिर कॉन कॉल के बाद ये टॉप टेक अवेज भी थे जो कि शरद हमें बता रहे थे, और sugar theme from commodity to energy बढ़ता हुआ। ये सारे के सारे थीम्स पर विस्तार से आगे।